नमस्कार दोस्तों, सोलर एनर्जी फॉरएवर में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं livfast कंपनी के 900 VA के इन्वर्टर के बारे में, कितना आप इसके ऊपर लोड चला सकते हैं और कितने Solar panel लगा सकते हैं और इसमें क्या-क्या खास बात है। साथ ही आपको बताया जाएगा कि इसका कौन सा कॉम्पिटिटर है जिसका इन्वर्टर आप खरीद सकते हैं। मैंने livfast कंपनी का 5 kVA का Solar Inverter खरीदा है और बहुत ही बढ़िया परफॉर्म कर रहा है। इसीलिए हम आगे आने वाली वीडियोज़ में livfast कंपनी के सभी इन्वर्टर के बारे में आपको बताएंगे कि कौन सा इन्वर्टर आप ले सकते हैं, कितने लोड के लिए और किस प्राइस के अंदर आपको वो मिलेगा। प्राइस के मामले में ये जो इन्वर्टर है वो बिल्कुल सही रहेंगे, जिसका बजट कम है वो खरीद सकता है क्योंकि PWM technology के साथ में ये आते हैं और PWM technology में भी ये काफ़ी अच्छे वर्क करते हैं। ऐसी बात नहीं है कि PWM technology वाले जो Solar Inverter होते हैं वो बढ़िया परफॉर्म नहीं करते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो हमने ख़रीदा है livfast कंपनी का 5 kVA का, इसमें आपको काफ़ी फीचर देखने को मिलते हैं, वही फीचर आपको इसके दूसरे मॉडल में भी देखने को मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके लोड कैपेसिटी और पैनल कैपेसिटी के बारे में। तो जैसा कि हमने बताया, ये जो Solar Inverter है ये 900 VA लोड कैपेसिटी के साथ में आता है, तो इसके ऊपर आप लगभग 700 वोट तक का लोड चला सकते हैं। हालांकि मैं उसी के लिए इसे रिकमेंड करूंगा जिसे 500 से 600 वोट तक का लोड चलाना है, उसके लिए ये जो इन्वर्टर है बिल्कुल बेस्ट रहेगा। और ये सिंगल बैटरी के साथ में आता है, इसके ऊपर आपको एक ही बैटरी लगानी पड़ती है और बैटरी आप इसके ऊपर 100 AH से लेकर 200 AH तक की बैटरी लगा सकते हैं। यह टोटली डिपेंड करेगा कि आपको कितना Battery Backup चाहिए, और अगर आपको ज़्यादा Battery Backup की ज़रूरत है तो आप इसके ऊपर 200 AH की बैटरी लगा सकते हैं, अदरवाइज 100 AH की बैटरी लगाकर भी आप काम चला सकते हैं। यानी कि अगर आपके यहाँ पे पावर कट कम रहता है तो आप 100 AH की बैटरी लगाकर काम चला सकते हैं, और अगर आपके यहाँ पे दिन के समय में बहुत ज़्यादा पावर कट रहता है तो आप इसके ऊपर 200 AH की बैटरी लगा सकते हैं। और पैनल कैपेसिटी की बात करें तो आप इसके ऊपर 900 वोट तक के पैनल लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान में रखना होगा कि इसकी जो VOC range है वो 22 वोल्ट है। तो ऐसी कंडीशन में आप इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ 12 वोल्ट के जो Solar panel है वही कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आप जितने भी पैनल खरीदेंगे वो 12 वोल्ट में होने चाहिए, तभी इसके ऊपर वो काम करेंगे। और अब बात करते हैं इसके मोड की। इसके अंदर आपको दो यूपीएस मोड और इन्वर्टर मोड मिलते हैं, जिससे कि आप इसकी जो इनपुट ग्रिड रेंज है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। यूपीएस मोड की रेंज के अंदर ये 180 वोल्ट से लेकर 270 वोल्ट तक की रेंज में काम करेगा। यानी कि अगर आपके यहाँ पे जो सप्लाई आ रही है वो 180 वोल्ट से कम हो जाती है तो यह ग्रिड सप्लाई को बंद कर देगा और आपके इन्वर्टर से सप्लाई शुरू हो जाएगी। इस कंडीशन में आपको Battery Backup थोड़ा सा कम मिलता है, क्योंकि ज़्यादातर जो रूरल एरिया है वहाँ पर जो सप्लाई है वो लगभग हर समय ही आपको 180 वोल्ट के करीब देखने को मिलती है। हालांकि गर्मियों की बात कर रहा हूँ, सर्दियों में आपको ये जो वोल्ट है वो ज़्यादा मिल सकती है, या बारिश के समय में जिस समय पंखे वगैरह, कूलर वगैरह या Air Conditioner वगैरह कम उपयोग होते हैं तभी आपको सप्लाई 180 वोल्ट से ऊपर मिलती है। अदरवाइज जो सप्लाई है गाँव में वो 180 वोल्ट से कम ही रहती है और कई कई जगह पर तो 100 वोल्ट के करीब भी रहती है। लेकिन जहाँ पर 180 वोल्ट से कम सप्लाई हमेशा रहती है वहाँ पर इसमें इन्वर्टर मोड जो दिया गया है उसका उपयोग करना पड़ेगा, जो कि 90 वोल्ट से लेकर 290 वोल्ट तक काम करता है। तो अगर आपके यहाँ पर 180 वोल्ट से कम सप्लाई आती है तो आप इसका इन्वर्टर मोड उपयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कंप्यूटर जैसे अप्लायंस चलाना चाहते हैं तो आपको यूपीएस मोड ही उपयोग करना पड़ेगा। इसके लिए आप स्टेबलाइजर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि पीछे से आने वाली सप्लाई को बढ़ाकर 180 वोल्ट या उससे ज़्यादा कर देता है। और अगर आपके यहाँ पे प्रॉब्लम रहती है हमेशा ही लो वोल्टेज की, तो आप स्टेबलाइजर 90 वोल्ट से लेकर 300 वोल्ट तक की रेंज वाला खरीदें, जो कि काफ़ी बढ़िया रहेगा। मैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए भी स्टेबलाइजर का ही उपयोग करता हूँ। आपने काफ़ी वीडियोज़ में मेरे देखा होगा कि जब मैं यूपीएस वगैरह की वीडियो बनाता हूँ वहाँ पर आपने देखा होगा कि मैंने स्टेबलाइजर का इस्तेमाल किया है। तो इसीलिए करता हूँ क्योंकि शाम के समय में यहाँ पे जो सप्लाई है वो 180 वोल्ट से नीचे चली जाती है, तो तब जो मेरा इन्वर्टर है वो पावर कट कर देता है और उस समय जो लोड है वो बैटरी पे चलना शुरू हो जाता है। इसीलिए स्टेबलाइजर को लगाकर मैं उसकी वोल्टेज को ज़्यादा रखता हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई जो है वो ग्रिड की उपयोग हो। इसके अंदर आपको सोलर ऑप्टिमाइजेशन मिलता है, यानी कि अगर आपके Solar panel से आने वाली पावर आपके लोड से ज़्यादा है, एग्जाम्पल के तौर पे आपने मान लीजिए 500 वोट का लोड चलाया है और आपने 900 वोट के पैनल लगाए हैं, तो आपका जो कंप्लीट लोड है वो सोलर से चलेगा और जो एक्स्ट्रा सप्लाई बचेगी उससे आपकी बैटरी भी सोलर से ही चार्ज होगी। तो आपकी जो ग्रिड की सप्लाई है वो बिल्कुल बंद रहेगी, या यूँ कहें कि जीरो यूज़ होगी। तो आपका जो बिजली का बिल है वो काफ़ी कम हो जाता है। और इसके अंदर आपको पावर सेविंग का भी ऑप्शन मिलता है, जिससे कि आप सेट कर सकते हैं कि जो आपकी बैटरियां हैं वो सिर्फ सोलर से ही चार्ज हो, आपकी जो ग्रिड की सप्लाई है वो लोड वगैरह चलाने के लिए ही उपयोग हो। ये वहाँ के लिए बिल्कुल सही रहता है जहाँ पर दिन के समय में जो सप्लाई है वो बहुत कम आती है। तो ऐसी कंडीशन के लिए जो आपका लोड है वो जब ग्रिड अवेलेबल हो उसी समय जो पूरा लोड है वो ग्रिड से चलता रहे और आपकी बैटरियां हैं वो Solar panel से चार्ज होती रहे। तो यह टोटली आपकी ज़रूरत के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप इसमें से कौन सा मोड उपयोग करना चाहते हैं। अब बात करते हैं इसके प्राइस की, तो ये आपको मिलेगा लगभग 4500 से 5000 रुपये के अंदर, और ये मैं आपको लोकल मार्केट का प्राइस बता रहा हूँ। और अगर आपको ये ऑनलाइन कहीं पर मिलता है तो जो रेट है वो 5000 से ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर आपको 5000 से ऊपर मिलता है तो आप किसी दूसरी ब्रांड का भी इन्वर्टर ले सकते हैं जो कि 5000 रुपये की रेंज के अंदर ही आता हो।
अब बात करते हैं इसके कॉम्पिटिटर की, तो कॉम्पिटिटर आपको मिलेगा यूटीएल कंपनी के अंदर, जो कि इसी सेम फीचर के साथ में आता है, यानी कि सोलर के ऊपर लोड वगैरह चलाना है और बैटरी भी सोलर से चार्ज करनी है, तो ये सभी फीचर आपको यूटीएल हेलीएक्स सीरीज़ के अंदर जो 1200 मॉडल आता है उसके अंदर ही मिलेंगे। उसकी जो लोड कैपेसिटी है वो तो 1000 वीए है, यानी कि लगभग 800 वोल्ट तक का लोड चला सकते हैं, लेकिन जो Solar panel की कैपेसिटी है वो इससे कम है। उसके ऊपर आप साढ़े सात सौ वोल्ट तक के ही पैनल लगा सकते हैं। तो जिसको Solar panel कम लगाने हैं वो ही यूटीएल कंपनी वाला ले सकता है, अदरवाइज livfast वाला बिल्कुल बेस्ट रहेगा, जिसके ऊपर जो Solar panel की कैपेसिटी है वो ज़्यादा है। तो अगर आप कंप्लीट लोड भी सोलर पे चलाना चाहते हैं तो उसके लिए ये बिल्कुल बेस्ट ऑप्शन है। तो टोटली आपकी चॉइस है कि आप यूटीएल वाला लेंगे या livfast वाला। मेरी रिकमेंडेशन रहेगी livfast वाले की ही, और वो आपके ऊपर रहेगा कि आपका बजट कैसा है और आपकी चॉइस कैसी है, उसी आधार पर आप Solar inverter खरीद सकते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।